बुद बॉर्णिंग स्टुडेंट्स आज हम इस वीडियो में कॉंप्लेक्स नंबर के लिए कॉंप्लेक्स कॉंजूगेट क्या होती है समिस्त्र संख्या का मापांग क्या होता है समिस् llegar संक्या का कॉंग क्या होता है और संक्या का दिरविय रूप इस बारे में सबसे पहले कि संच्या समिस्त्र संय संख्या क्या होती है complex conjugate क्या होता है तो इसके लिए यदि जैड इक्वल टू एक्स प्लस आयोटा वाई यह एक समिस्थर संख्या हो तब एक्स माइनस आयोटा वाई कि इस समिस्थर संख्या की संख्या या complex conjugate नंबर कहलाता है अब तथाइसे जैड वार से व्यक्त करते हैं जैड का जो complex conjugate होगा उसको जैड वार से व्यक्त करेंगे अब यदि जैड इखवल टू जैड बार हो इस जैड इक्वल टू जैड बार का मतलब है कि यह उसकी complex नंबर हो उसका complex इसका मतलब है मतलब है कि यह एक वास्तिक सेंग्ड इसमय यह सबस्क्राइब इसका मतलब है कि जैड कह अपनिक है जेड विशद्ध कालपनिक तो यह समिस्र संयोग में संक्या होगी अब इसकी कुछ एक प्रोपर्टीज लेते हैं कि समिस्र संयोग में संक्या होगी प्रोपर्टीज क्या होगी तो इसके लिए यदि हम यह कहें कि z equals to x plus iota y यह complex number है तता z bar equals to x minus iota y इसकी complex conjugate है तब हम देखेंगे कि z bar equals to z bar का bar equals to यह क्या हो जाएगा यह वापस x plus iota y होगा इस means z equals to z bar का bar इसी तरीके से अखर अपने देखें तो z plus z bar z plus z bar means 2x 2x का मतलब होगया 2 real part of z z minus z bar 2 iota y z minus z bar करेंगे तो 2 iota y means 2 iota imaginary part of z क्योंकि y imaginary part of z होगा इसी तरीके जेगे दे z1 plus z2 इन दोनों की एक साथ संयूग में ले तो ये आएगा z1 bar plus z2 bar similarly अगर z1 minus z2 bar करें z1 minus z2 का बार करें तो z1 bar minus z2 bar हो जाता है इसी तरीके जे z1 into z2 का बार ये z1 bar into z2 bar और z1 upon z2 अगर इसकी संयूग में ले z1 upon z2 की संयूग में ले तो ये होगी z1 bar upon z1 bar जबकि z2 does not equal to 0 ये कुछ एक समिस्थर संक्या के संयूग में समिस्थर संक्या की properties है अगला टोपी इसमें कि समिस्थर संक्या का मापांग क्या होता है समिस्थर संक्या का मापांग क्या modulus of a complex number इसके लिए है कि यदि z equal to x plus iota y ये समिस्थर संक्या हो तब root x square plus y square ये समिस्थर संक्या z का मापांग कहलाता है या root x square plus y square का मतलब क्या हुआ कि x और y, x, z का real part है और y, z का imaginary part है तो इसको आपन लिख सकते हैं कि real part of z इसका square plus imaginary part of z इसका square, इसका root यह z का mapunk होगा तो z के mapunk को mode z से व्यक्त करते है अब इसकी कुछ एक properties ले तो अपन यह देखें कि since mode z mode z equals to a root x square plus y square अब चुकि x square और y square यह दोनों ही हमेशा greater than or equal to 0 होंगे तो root x square plus y square की value भी greater than or equal to 0 होगी इसलिए अपन कह सकते हैं कि mode z हमेशा greater than or equal to 0 होगा similarly mode z mode z means root x square plus y square और root x square plus y square की value greater than or equal to x होगी it means it means real part of z होगा यहनि mode z greater than or equal to real part of z होता है इसी तरीके जे mode z root x square plus y square इसको अपन greater than or equal to y भी कह सकते हैं और y का मतलब है कि imaginary part of z means mode z की value greater than or equal to imaginary part of z होगी अब यहनि अपन z z equals to x plus i to y तब इसका mode z होगा root x square plus y square इसी तरीके जेकर z भाव ले तो x minus i to y इसका mode z भार क्या हो जाएगा यह भी root x square plus y square इसी तरीके जे minus z minus z का मतलब होगा minus x minus i to y तब mode minus z यह भी क्या होगा root x square plus y square और mode iota z mode iota z means iota z क्या हो गया iota z का मतलब हुआ iota x minus y इसलिए mode iota z भी root x square plus y square इसलिए अपन क्या कह सकते है कि z का mode z bar का mode minus z का mode और z iota का mode इन सभी के मापंक बराबर होंगे इसी तरीके जे जेड़ वन इंटू जेड़ टू इसका mode यह mode z1 into mode z2 के पराबर होगा mode z1 upon z2 जबकि यहां भी condition यह है कि z2 की value 0 के बराबर नहीं हो यानि z2 सुन्य का समिस्थर सिंग्या नहीं होनी चीए तो यह z के मापंक की कुछ एक property जहीं इसके अलावा इसी में mode z के मापंक या z का जो मापंक है उसकी property जो है अगली है अतिया कुछ है कि mode z1 plus z2 यह value less than or equals to mode z1 plus mode z2 mode z1 plus z2 यह greater than or equals to mode z1 minus mode z2 mode z1 माइनस z2 यह less than or equals to mode z1 plus mode z2 और mode z1 minus z2 यह greater than or equals to mode z1 minus mode z2 यह यह चारों भी mode के लिए properties है और इन चारों को पहते त्रिबुज यह समीका है ट्रैंगुलर इनेक्विलिटीज तो यह आपके समिस्थर सिंख्या का मापांक है अब यह समिस्थर सिंख्या का कौणांक है तो समिस्थर सिंख्या के कौणांक के लिए कि यदि z equals to x plus iota y यह समिस्थर सिंख्या हो तब z के कौणांक का क्या मतलब है किस z के द्वारा निरुपित जो इस ट्रे का खंड होगा वो xx के साथ कितना कौण बना रहा है वो z का कौणांक होगा इसको अपन argument z या amplitude z से व्यक्त करते है अर्थार यदि z equal to x plus iota y एक समिस्थर सिंख्या है तो z का कौणांक theta equals to होगा theta या इसको argument z या इसको argument z या amplitude z यह होगा 10 inverse y अपन x के अब किसी भी समिस्थर संक्या का कौणांक एद्वितिय नहीं होता है क्योंकि यदि किसी भी समिस्थर संक्या का कौणांक theta हो तो 2n pi प्लस theta भी उसका कौणांक होता है इसके लिए जो समिस्थर संक्या का कौणांक होगा वो x और y इन दोनों के चिन्नों पर निर्बर करेगा इसके लिए अपनिया देखते हैं जिसे अपने पास 4 case हो कि यदि x greater than 0 और y greater than 0 इसी तरीके से यदि x less than 0 और y greater than 0 x और y दोनों ही less than 0 या x greater than 0 और y less than 0 तो इन चारों इस्तितियों में समिस्थर संक्या का कौणांक क्या होगा तो इसके लिए जब x और y दोनों ही positive हो तो इसका मतलब उसका जो कौणांक होगा समिस्थर संक्या का कौणांक first cardnant में आएगा तो इसके लिए इस case में theta equals to हता है 10 inverse y upon x इसका mode इसी तरीके जब x negative हो जाए और y positive हो तो उस case में इस समिस्थर संक्या का कौणांक ये second quadrant में आएगा और इसकी value होगी theta या argument z equals to pi minus 10 inverse mod y upon x तीसरा case है जब x और y लेंज दें 0 तो इस case में argument z या theta equals to क्या हो जाएगा minus pi plus 10 inverse mod y upon x और जब x positive और y negative हो तो इस case में theta या argument z ये value होगी minus 10 inverse mod y upon x यानि किसी भी समिस्थर संक्या का कौणांक एद्वितिये नहीं होते है और साथ में उस समिस्थर संक्या का जो कौणांक है वो x और y के चिंदों पर निर्बर करेगा और इस तरीके से उसकी value जाओंगी इसके लिए अपन ये देखते हैं जैसे कि यदि example के रूप में लें अपन कोई यदि z equals to 1 plus आयोटा रूट थ्री है तब आर्गूमेंट जैड या थीटा इकवस्टों क्या हो जाएगा 10 inverse रूट थ्री अपन 1 means 10 inverse रूट थ्री रूट थ्री किसकी value होती है 1060 की यानि पाई भाई 3 जब इसी तरीके से जब z equals to माइनस 1 प्लस आयोटा रूट थ्री हो तो यहाँ चुकि x negative है और y positive है तो इस case में theta equals to होगा pi minus 10 inverse mod root 3 upon minus 1 यानि pi minus 10 inverse root 3 यानि pi minus pi by 3 means 2 pi by 3 इसी तरीके से जब theta equals to जब z sorry जब z equals to minus 1 minus आयोटा रूट थ्री तो इस case में theta equals to या argument z equals to यहोजाएगा minus pi plus 10 inverse mod minus root 3 upon minus 1 यानि यानि minus pi plus pi by 3 यह होगा minus के 2 pi by 3 और चोथा gauge है कि जब z जब z equals to z equals to 1 minus आयोटा रूट 3 तब theta equals to 10 inverse mod of minus root 3 upon 1 यह minus के pi by 3 तो जब x और y के चिन अलग अलग होंगे तो उस case में जो z के मापांग z के जो कोडांग है वो उनका रूप भी इस प्रकार से हो जाएगा